हेलो मेरे क्रांतिकारी बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आज AMU की डेट आ गई है, किस डेट में टेस्ट होना है फर्स्ट क्लास का, सिक्स का और नाइन्थ का, ये हमें पता चल चुका है। तो तैयारी बेटा आप लोग करना शुरू कर दीजिए। किस तरह से तैयारी करनी है, जिसने अभी तक शुरू नहीं करी ये भी बताऊंगा। कहाँ सेंटर होगा, क्या आपके अपने शहर में होगा या अलीगढ़ आप लोगों को आना पड़ेगा, ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। सारी चीजें मैं बताने वाला हूं। किस तरह से तैयारी करनी है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बच्चे तकरीबन दस हजार के आसपास बैठते हैं। अगर सिक्स और नाइन के एंट्रेंस की बात करें तो तकरीबन दस हजार के आसपास बच्चा बैठेगा। सीट्स कितनी हैं हम लोग देखेंगे, तो जरा शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि जो डेट ऑफ एंट्रेंस आ चुकी है AMU की वो क्या है। तो फर्स्ट क्लास के लिए, फर्स्ट क्लास की अगर हम बात करें तो फर्स्ट क्लास के लिए जो डेट है हमारी वो है तीस अप्रैल। तो तीस अप्रैल में फर्स्ट का एंट्रेंस होने वाला है। फर्स्ट के एंट्रेंस में क्या क्या चीजें आती हैं? फर्स्ट के एंट्रेंस में सब्जेक्टिव पेपर रहता है, ऑब्जेक्टिव नहीं रहता, एमसीक्यूज नहीं रहते। उनसे पूछा जाता है कि जनवरी के बाद क्या हो सकता है, ठीक है, दो नंबर्स का सम क्या हो सकता है, माइनस करने के लिए आ जाता है, मल्टीप्लाई करने के लिए आ जाता है, सिंपल सा, ठीक है। सक्सेसर पूछ लिया जाता है, किसी भी नंबर का सक्सेसर क्या होगा, तो इस तरीके की चीजें आ जाती हैं, ठीक है। कभी-कभी इस तरह का पूछ लिया जाता है कि वाइल्ड एनिमल्स के नाम बताइए। ये सब चीजें हम लोग के फर्स्ट के एंट्रेंस में रहती हैं। बात करी जाए अगर सिक्स का एंट्रेंस की, तो वो है दो मई में होने वाला है सिक्स का एंट्रेंस। इसका मतलब अभी तकरीबन आप लोगों के पास चालीस दिन है। तैयारी करना शुरू कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो है, उससे अच्छी तरह पढ़ाई कर लीजिए। और नाइन्थ के एंट्रेंस की मैं अगले हफ्ते तक वीडियो बना दूंगा। अगली जो वीडियो आएगी हो सकता है कल या परसों में ही आ जाए। तो नाइन्थ के एंट्रेंस की किस तरह से तैयारी करनी है वो मैं आप लोगों को बता दूंगा। अगर किसी ने अभी तक तैयारी शुरू नहीं करी है तो उसके लिए एक हम लोग बैच लेकर आए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा वो बैच। अगर किसी ने तैयारी करना शुरू नहीं करी है तो फीस बहुत कम कर दी गई है। तो देखते हैं जरा जल्दी से कि क्या होगा सिक्स के एंट्रेंस में। तो सिक्स के एंट्रेंस के लिए अगर हम बात करें तो जो साइंस के क्वेश्चंस होंगे, टोटल हमारे पास 85 क्वेश्चंस आते हैं, याद रखिएगा। अगर हम जो डेट शीट आई है, जो नोटिस आया है, उसमें ये भी लिखा हुआ है कि इंटरव्यू होगा। तो याद रखिएगा वो जो अभी इंटरव्यू की डेट मेंशन है वो सिर्फ एनआरआई स्टूडेंट्स के लिए है, वो नॉर्मल स्टूडेंट्स के लिए वो चीज नहीं है। ये चीज याद रखिएगा, इंटरव्यू नहीं होगा अभी, इंटरव्यू उन बच्चों का होगा जो कि टेस्ट क्वालिफाई कर लेंगे। सबके लिए इंटरव्यू नहीं है, ये मैं फिर से बता रहा हूं, इंटरव्यू सबके लिए नहीं है, ठीक है। तो साइंस के हमारे तीस क्वेश्चंस हैं, मैथ्स के तीस क्वेश्चंस हैं और यहाँ इसके 25 क्वेश्चंस रहते हैं। मोस्टली इसके दस क्वेश्चन होते हैं इंग्लिश के और इन दोनों के मिलाकर पंद्रह क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है। अगर सीट्स की बात करी जाए तो बॉयज की जो सीट्स होंगी सिक्स के एंट्रेंस में, तो इंग्लिश मीडियम में है वो 80 और उर्दू मीडियम में है वो 40। इसी तरह से गर्ल्स की इंग्लिश मीडियम में और उर्दू मीडियम की जो नंबर ऑफ सीट्स हैं वो मैंने यहाँ आप लोगों को बता दी हैं।
मेरिट कितनी जाती है तो याद रखिएगा मेरिट हमेशा सिक्स के एंट्रेंस की हाई जाती है। आप लोगों को कम से कम 75 क्वेश्चंस यहाँ करने पड़ेंगे सही, तभी हम लोग का सिलेक्शन हो सकता है। तो आगे बढ़ते हैं जरा नाइन्थ के एंट्रेंस के लिए भी बिल्कुल उसी तरह का शेड्यूल है। Number of Seats बॉयज और गर्ल्स के लिए ये हैं। इंग्लिश मीडियम होता है सिर्फ नाइन्थ क्लास में, उर्दू मीडियम नहीं होता, इस वजह से ये सीट्स हैं हमारे पास, ठीक है। तो जरा समझिए, अगर किसी ने भी अभी तक पढ़ाई करना शुरू नहीं करी है तो उसके लिए आ गई है टेस्ट सीरीज और फास्ट रिवीजन का बैच। ये दोनों मिलाकर हम लोग करवाएंगे। टेस्ट सीरीज ऑनलाइन होगी, आप लोगों को बहुत सारे क्वेश्चंस सेम टू सेम मिल जाएंगे टेस्ट सीरीज से। जैसे टेस्ट सीरीज होती है उसको अच्छी तरह आप लोग करिएगा ताकि आप लोगों का भी नाम आसानी से आ जाए। फास्ट रिवीजन भी होगा, ट्रिक्स के साथ हम लोग क्वेश्चंस करेंगे। तो हम लोग की जो सिक्स की है वो अब कम करके कर दी गई है आठ सौ रुपए, और नाइन्थ की फीस अब टेस्ट सीरीज और फास्ट रिवीजन की जब तक इंट्रेंस नहीं होता है आपका, इसकी फीस बारह सौ रुपए है। तो जो बच्चे ज्वाइन करना चाहते हैं वो मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, या फिर कोई भी मैसेज अगर आप लोग करें तो इसी नंबर पे करिएगा, और आप लोग ये बता दीजिएगा कि कौन सी क्लास की आपको टेस्ट सीरीज लेनी है। तो याद रखिए कि मेन चीज आप लोगों को नाम लेकर आना है, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी बच्चों। तो जरा बढ़ते हैं आगे। ये वो सब बच्चे हैं जिनका नाम आ चुका है। एक और चीज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, काफी बच्चों को ये दिक्कत होती है कि जो सेंटर होगा हमारा, जो सेंटर होगा वो कहाँ होगा, मतलब कहाँ हम लोगों को टेस्ट देने आना पड़ेगा, किस तरह से हम लोग को सेंटर पता चलेगा अपना। तो पहली चीज ये कि आप लोगों का जो सेंटर होगा वो अलीगढ़ ही होगा, अलीगढ़ ही सेंटर होगा और कहीं नहीं होगा। अलीगढ़ के सारे स्कूल्स में टेस्ट होगा आप लोगों का, अलीगढ़ के अलावा कहीं टेस्ट नहीं होता सिक्स और नाइन्थ का। इलेवेंथ का और बड़े जो कंपटीशन है वो फिर भी हो जाते हैं दूसरे शहरों में, लेकिन अलीगढ़ में ही सेंटर रहता है हमारा सिक्स और नाइन्थ का, फर्स्ट का। ये बात याद रखिएगा। Hall Ticket जो आएंगे आपके पास, तो Hall Ticket जो आते हैं वो आएंगे टेस्ट से दो या तीन दिन पहले, दो या तीन दिन पहले या चार दिन पहले या एक हफ्ते पहले आप लोग के हॉल टिकट्स आ जाएंगे। उसमें सेंटर होगा कि आप लोगों का सेंटर कौन से स्कूल में पड़ा है, अलीगढ़ ही होगा सेंटर। ये बात आप लोग माइंड बनाकर चलिएगा कि अलीगढ़ ही सेंटर होने वाला है, ठीक है। इससे अलावा अगर कोई भी चीज आप लोग मुझसे पूछना चाहते हैं, कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स होंगे, तो आप लोग कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। और भी कोई भी परेशानी हो तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you बच्चों।